नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएँगे homemade मिक्सचर namkeen, बिल्कुल market jaisi. आप इसे दो तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। चलो अब जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक बड़ी कटोरी चना दाल और एक बड़ी कटोरी साबुत मसूर दाल। मैंने इन दोनों दाल के बोल्स को दो तीन बार में पानी में अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। अब मैं इसमें one fourth teaspoon baking soda डालूँगी और रात भर सोक करने के लिए रख दूँगी। अगले दिन मैं इसे कॉटन के क्लॉथ पे ड्राई कर लूँगी फ़ैन में। अब हम इन दालों को एक एक करके फ्राई कर लेंगे। पहले मैंने मसूर दाल फ्राई करी है। मसूर दाल फ्राई करते वक्त आप ध्यान रखेंगे कि ये दाल क्रैक होती है तो आप इसे आराम से ध्यान से फ्राई करें। इसी तरीके से हमने चना दाल भी फ्राई कर लिया है। चना दाल फ्राई करके निकालें। मैं इसमें मूंगफली और काजू भी डालूँगी और साथ में किशमिश भी। तो मूंगफली, काजू और किशमिश भी आप साथ में फ्राई कर लें। चाहें तो आप करी पत्ता भी फ्राई कर सकते हैं। अब हम namkeen के लिए सेव तैयार करेंगे। सेव के लिए मैंने एक बड़ी कटोरी बेसन लिया है। उसमें बड़ी चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चुटकी अजवाइन और दो चुटकी जीरा मैंने इसमें डाला है। One four teaspoon baking powder, दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल और एक चम्मच हल्दी मैंने इसमें डाला है। पानी के साथ मैं इसका डो तैयार कर रही हूँ। ये डो तैयार हो चुका है। अब इसे 10 से 15 मिनट रेस्ट करने देंगे। बूंदी के लिए बैटर तैयार करते हैं। एक बड़ी कटोरी बेसन लेकर उसे पानी से बैटर तैयार करें। उसमें एक चम्मच नमक डाला है मैंने और एक आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए। बैटर की कंसिस्टेंसी ज़्यादा रनी नहीं होनी चाहिए। इसे मैंने दो बोल्स में डिवाइड कर लिया है। Market से मैं फूड कलर लाई थी ग्रीन कलर का, उसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है। इससे एक येलो कलर की बूंदी और एक ग्रीन कलर की बूंदी बनकर तैयार होगी। वापस सेव पर आते हैं। सेव के लिए मैंने सेव की मशीन को ऑयल से अच्छी तरीके से ग्रीस कर लिया है। अब सेव का डो मशीन में मैं ट्रांसफ़र करूँगी। मशीन को अच्छी तरीके से फास्टन कर लीजिए। चेक कर लीजिए ये ठीक से वर्क कर रही है या नहीं। आप चेक कर लीजिए आपका ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है या नहीं। ये देखिए मेरा सैंपल अच्छी तरीके से फ्राई हो रहा है। अब मशीन के थ्रू मैं सेव तैयार करूँगी। कढ़ाई में मैंने सेव डालना शुरू कर दिया है। सेव पककर तैयार हो चुके हैं। इसे दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई कर लीजिए। अब इसको बाहर निकाल लीजिए। इसी तरीके से मोटे सेव भी आप तैयार कर सकते हैं। मोटे सेव भी पक चुके हैं। इनको अच्छी तरीके से दोनों तरफ से फ्राई करने के बाद छलनी से बाहर निकाल लें। ये देखिए मेरे दोनों तरीके के सेव बनकर तैयार हो चुके हैं। अच्छे लग रहे हैं ना? अब बूंदी तैयार करते हैं। बूंदी के लिए मैंने इस तरीके की एक करछी ली है। करछी में बूंदी का बैटर डालकर इस तरीके से बूंदियाँ तलना शुरू करें। आप करछी को धीरे धीरे हिलाते रहें ताकि अच्छी तरीके से बूंदी निकल कर आए। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से बूंदियाँ निकल कर आई हैं। अब इसको अच्छी तरीके से छान लें। हरे रंग की बूंदियों को भी इसी तरीके से तलकर तैयार कर लें। ये देखिए दोनों कलर्स की बूंदी तलकर तैयार हो गई है। अब namkeen का सारा सामान हम असेंबल कर लेते हैं। ये दोनों तरीके के सेव और दोनों बूंदियाँ मैंने तैयार कर ली हैं। ये सारे पिसे हुए मसाले भी मैंने साथ में रख लिए हैं। लाल मिर्च पाउडर, सफ़ेद नमक, जीरा पाउडर, ये सौंफ का पाउडर है, ये काली मिर्च का पाउडर है और ये काला नमक है। हम सफ़ेद नमक और काला नमक दोनों तरीके के नमक मिलाएँगे। अब आप ये सेब को तोड़ लीजिए। एक चम्मच नमक। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। काला नमक भी हम ऐड करेंगे थोड़ा सा। लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ऐड करें। ज़्यादा स्पाइसी जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं उस तरीके से ऐड करें। काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर भी आप इसी तरीके से ऐड कर लें। सौंफ पाउडर भी आप इसमें ऐड कर लें। अब नमकीन को सारा मिलाना शुरू कर दें। ये देखिए, नमकीन तैयार हो चुकी है। कैसी लग रही है आपको मेरी नमकीन? कमेंट और लाइक करके ज़रूर बताएँ।